गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम करने जा रहे हैं अपनी worksheet number 49 subject maths class tenth हमारी डेट 29 October के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम पढ़ने जा रहे हैं पेरीमीटर और एरिया ऑफ़ सर्कल के बारे में। सर्कल का पेरीमीटर और एरिया कैसे निकाल सकते हैं? देखो पेरीमीटर क्या होता है, मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। किसी भी चीज़ की जो बाउंड्री है उसकी कितनी लेंथ है ना, लंबाई कितनी है, जैसे इसकी लंबाई कितनी है। एरिया क्या होता है, जितना पार्ट इसने कवर किया हुआ है, जो ये अंदर वाला पूरा पार्ट होता है, ये क्या होता है, एरिया होता है, ठीक है। अब देखो, सबसे पहले आपकी एक्टिविटी वन है, आपको क्या करना है, पाई की वैल्यू निकालनी है कि जो पाई हम यूज करते हैं उसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है और आपको डिटरमाइन करना, निकालना है सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल पैरीमीटर। देखो जो भी है हमारा क्यू, जैसे रेक्टेंगल है, स्क्वायर, ट्रायंगल, उनकी जो लेंथ होती है, बाउंड्रीज की जो उनकी लेंथ होती है, उसको हम पैरीमीटर बोलते हैं। लेकिन सर्कल का जो पैरीमीटर होता है उसको हम सरकमफ्रेंस भी बोल देते हैं, ठीक है। तो कुछ बच्चों को कंफ्यूजन रहता है कि भाई पैरीमीटर क्या होता है, सरकमफ्रेंस क्या होता है, इनमें क्या डिफरेंस है आपस में। तो कोई डिफरेंस नहीं है, पेरी सरकमफ्रेंस भी पैरीमीटर ही होता है, लेकिन किसका होता है, सर्कल का होता है, ठीक है। अब देखो आपको क्या निकालना है, find the ratio of circumference to diameter of circle. जो इसकी सरकमफ्रेंस है इसका रेशियो आपको निकालना है डायमीटर के साथ, और आपको क्या मिला, व्हाट यू ऑब्जर्व्ड, ये आपको बताना है। तो ऑब्जर्वेशन देखो, आपको क्या देखोगे आप कि जो सरकमफ्रेंस है सर्कल की bears a constant ratio with its diameter की जो उसकी लेंथ है, जो उसकी सरकमफ्रेंस है, उसका रेशियो डायमीटर के साथ एक कांस्टेंट रेशियो में बढ़ता है, ठीक है, कांस्टेंट रेशियो में रहता है। देखो जो हमारा ये कांस्टेंट रेशियो है इसी को हम किससे दिखाते हैं, पाई से डिनोट करते हैं। क्या बोलते हैं इसको, पाई, जो कि ग्रीक लेटर है। पाई की वैल्यू क्या होती है, जो सरकमफ्रेंस और डायमीटर का रेशियो, जो इसने अभी हमें बोला है कि रेशियो निकालना है हमें किसका, सरकमफ्रेंस और डायमीटर का, वो रेशियो ही क्या होता है, वो रेशियो ही पाई होता है, ठीक है। तो का, पाई का रेशियो क्या होगा, सरकमफ्रेंस बाय डायमीटर। सरकमफ्रेंस कितनी है आपकी, जैसे six two eight three two, आपका जो डायमीटर है वो क्या है, ट्वेंटी थाउजेंड। अगर आप इसकी वैल्यू निकालोगे अप्रोक्स तो क्या निकलेगा, थ्री वन फोर वन सिक्स, ठीक है। ये ज़रूर, ये एग्जाम्पल के लिए आप कोई और भी वैल्यू रख के देखोगे तो आपकी जो पाई की वैल्यू है हमेशा इसी के अप्रॉक्स वही रहेगी, ठीक है। अब देखो आप जनरली जो हम वैल्यू है पाई की उसको क्या लेते हैं, ट्वेंटी टू बाई सेवन लेते हैं या फिर थ्री पॉइंट वन फोर लेते हैं। तो which is an irrational number, जो कि क्या है, एक इरेशनल नंबर है। इरेशनल नंबर क्या होता है बेटा, देखो रेशनल नंबर और इरेशनल नंबर। रेशनल नंबर वो नंबर्स होते हैं जिसको हम लिख सकते हैं पी बाई क्यू की फॉर्म में, जिसका क्या हो, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर हो। और इरेशनल नंबर वो होते हैं जिसको हम पी बाई क्यू की फॉर्म में नहीं लिख सकते, ठीक है।
अब देखो जो सरकमफ्रेंस है, सरकमफ्रेंस अगर आप यहाँ से निकालोगे तो इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करो, यहाँ पे जो पाई है वो डायमीटर के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा क्योंकि डायमीटर यहाँ नीचे डिवाइड में है, ऊपर पाई के साथ मल्टीप्लाई में हो जाएगा। तो पाई मल्टीप्लाई में डायमीटर, पाई और डायमीटर को मैंने डी से लिखा है, ठीक है। अब देखो जो डायमीटर वो क्या है, डायमीटर क्या है, जो रेडियस है उसका डबल, तो आर का डबल क्या है, डायमीटर। तो मैंने क्या लिखा यहाँ पे, टू आर लिखा डायमीटर की जगह, है ना। तो क्या बन गया मेरा, टू आर यहाँ है, पाई यहाँ है, टू पाई आर, जो कि क्या है मेरी सरकमफ्रेंस है, पेरीमीटर है किसका, सर्कल का। तो पेरीमीटर जो सरकमफ्रेंस है सर्कल का पेरीमीटर वो कितना है, टू पाई आर, ठीक है। उसके बाद है activity two, do determine the area of circle. अभी तक हमने पेरीमीटर निकाला, अब हम क्या निकालेंगे, एरिया निकालेंगे। तो देखो अगर आप लेते हो एक सर्कल लेते हो जिसकी रेडियस क्या है, आर है, ठीक है। एक सर्कल आपने लिया जिसकी रेडियस आर है, उस सर्कल को आप बहुत सारे सेक्टर्स में उसको सिक्सटीन पार्ट्स में कट कर दो, ठीक है। जो ये क्या है, इसको हम क्या बोलते हैं, सेक्टर बोलते हैं। जो एक वाइट पार्ट है ना, जैसे ये है, ये जो हिस्सा आपको ऐसे दिख रहा है, है ना, इसमें जैसे ये हिस्सा जो है, ये हिस्सा क्या है, सेक्टर, ये सारे हिस्से क्या है, सेक्टर। तो मैंने सिक्सटीन सेक्टर्स में सर्कल को क्या किया, डिवाइड किया, बांट दिया उसको, ठीक है। तो अब इनको अगर आप अरेंज करोगे इस फिगर की तरह, वन इधर टू नीचे, फिर थ्री फोर फाइव सिक्स, है ना, एक वाइट पार्ट एक ब्लू पार्ट है, ब्लू पार्ट को ऐसे रखा ऊपर और नीचे वाइट पार्ट को रखा। तो इन सबको बनाने के बाद ये क्या हो गया आपका, ऐसे आपको फिगर देखने को मिलेगा। तो अगर आप इसमें ऑब्जर्व करोगे तो जो एरिया है रेक्टेंगल का वो क्या आएगा, किसके बराबर आएगा, एरिया ऑफ सर्कल। जो इसका एरिया होगा आपके, जो इसका एरिया, यही तो इसी से सर्कल से ही तो बना है ना, इस सर्कल को ही तो मैंने इस तरीके से रखा हुआ है काट काट के पीसेस को। तो जो ये एरिया है रेक्टेंगल का वो किसके इक्वल होगा, एरिया ऑफ सर्कल के इक्वल होगा, है ना। तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है, एरिया ऑफ रेक्टेंगल तो लेंथ इंटू ब्रेड्थ होती है, तो लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेड्थ लिखो। अब जो लेंथ है देखो वो क्या होगी हमारी, half of two pi r, है ना। और जो ब्रेड्थ है हमारी, ये ब्रेड्थ है जो हमारी, ये कितनी है, ये हमारी है आर, है ना। ये जो हिस्सा है, इतना जो आपका हिस्सा अगर आप ये देख रहे हो, ये तो क्या होगी आपकी रेडियस होगी, है ना। ये क्या है, रेडियस है आर। तो इसमें आपकी जो लेंथ, ये क्या होगी, लेंथ, ठीक है। और ये क्या होगी आपकी, सॉरी, ये क्या होगी आपकी ब्रेड्थ, और ये क्या होगी आपकी लेंथ। तो जो ये ब्रेड्थ है, ये ब्रेड्थ ये लंबाई है जो कि क्या है, रेडियस, तो मैंने ब्रेड्थ की जगह क्या लिखा, आर। और जो ये हिस्सा है आपका, जो लेंथ है, ये क्या है हमारा सरकमफ्रेंस, जो लेंथ लंबाई क्या होगी, टू पाई आर होती है, ठीक है। उसकी जो हाफ ये क्या होगी हमारी, एक लंबाई होगी। क्योंकि मैंने इसका हाफ क्यों किया, क्योंकि आधा हिस्सा इधर और आधा हिस्सा इधर है, तो मुझे सिर्फ लेंथ लेनी है, ब्रेड्थ एक ही बार लेते हैं हम। तो लेंथ मैंने क्या किया, टू पाई आर टोटल है इन दोनों को मिला के, मतलब इस हिस्से को और इसको मिला के टू पाई आर है, क्योंकि जो ये पूरा सरकमफ्रेंस है आपकी, ये दोनों हिस्सों को मिला के है। तो यहाँ पर क्या होगा, ये मैंने सिर्फ लेंथ लेनी है, मुझे एक ही बार लेंथ और ब्रेड्थ लेते हैं, है ना। जो आपका रेक्टेंगल होता है उसमें आप लेंथ ब्रेड्थ दो बार तो नहीं लेते ना, ऐसे तो नहीं करते लेंथ इंटू लेंथ और ब्रेड्थ इंटू ब्रेड्थ चार बार। तो मैंने क्या किया, एक बार लेंथ ली तो मैंने क्या किया, टू पाई आर का हाफ कर दिया। तो यहाँ से क्या होगा, जो कैंसिल हो रहा है उसको कैंसिल कर दो, यहाँ से टू से टू कैंसिल हो गया, क्या बचा, सिर्फ पाई आर और आर, मतलब पाई आर स्क्वायर यूनिट. ये क्या हो जाएगा हमारा एरिया ऑफ सर्कल। तो एरिया ऑफ सर्कल क्या होगा, पाई आर स्क्वायर यूनिट. अब है हमारा एग्जाम्पल नंबर वन, अगर जो पेरीमीटर है और एरिया है सर्कल का वो इक्वल है तो डायमीटर क्या होगा। तो पेरीमीटर है जो सर्कल का वो क्या होता है, वो होता है हमारा टू पाई आर, और जो एरिया है सर्कल का वो होता है पाई आर स्क्वायर, है ना। तो ये इक्वल दिए हुए हैं, ये दोनों इक्वल हैं, तो इनको क्या करेंगे, हमने इक्वल पुट कर दिया, टू पाई आर बराबर किसके, पाई आर स्क्वायर के। एक हो गया पेरीमीटर और एक हो गया एरिया ऑफ सर्कल। तो यहाँ पे पाई से पाई कैंसिल, तो क्या बचा, जो टू है हमारा किसके इक्वल आ जाएगा, एक आर से एक कैंसिल, यहाँ पे एक आर है, यहाँ पे आर स्क्वायर है, आर स्क्वायर को हम लिख सकते हैं आर मल्टीप्लाई आर. तो एक आर से एक आर कट गया, तो इधर से सिर्फ एक आर बचा और इधर क्या बचा, टू बचा। तो आर किसके इक्वल आ गया, टू यूनिट्स के बराबर। तो यहाँ पे जो रेडियस है वो टू यूनिट्स है, तो डायमीटर मतलब रेडियस का डबल, टू मल्टीप्लाई रेडियस, तो रेडियस थी टू, तो टू मल्टीप्लाई टू कितना हो गया, फोर यूनिट्स। तो हमारी जो रेडियस है, जो डायमीटर है वो कितनी होगी, फोर, जो कि हमें निकालनी थी। ये हो गया एग्जाम्पल नंबर वन। अब चलते हैं एग्जाम्पल नंबर टू पे। एग्जाम्पल टू है कि जो व्हील्स हैं एक कार के, जो पहिए हैं एक कार के, उनकी जो डायमीटर, जैसे कि आपका कार के दो पहिए हैं, इनकी जो डायमीटर है, चार पहिए होते हैं, लेकिन अभी यहाँ दो ड्रॉ किए मैंने एग्जाम्पल के लिए। तो जो इसकी डायमीटर है वो कितनी है, 80 सेंटीमीटर, हर पहिए की चार पहिए हैं तो 80 सेंटीमीटर उसकी डायमीटर है। तो कितने कंप्लीट रेवोल्यूशंस हर पहिए को लगेंगे 10 मिनट के अंदर जब कोई कार 66 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रही है। ठीक है, तो क्या निकालना है, नंबर ऑफ रेवोल्यूशंस। कैसे निकालोगे नंबर ऑफ रेवोल्यूशन, देखो जो रेडियस है व्हील की वो निकालो पहले, क्योंकि डायमीटर गिवन है और हमें क्या चाहिए होती है, रेडियस चाहिए होती है। तो रेडियस क्या होगा, डायमीटर का आधा, 80 डिवाइडेड बाई टू, 40। तो 40 सेंटीमीटर है यहाँ पे, 40 कितना है, सेंटीमीटर है। तो मैं क्या करूँगी, इसको मीटर में चेंज करूँगी। ठीक है, तो मैंने क्या किया, 40 डिवाइडेड बाय 100, क्योंकि एक मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं, तो इसको चेंज करने के लिए मैंने क्या किया, 100 से डिवाइड किया, 40 डिवाइडेड बाय 100 मीटर। तो यहाँ से अब हमें पता है कि जो हमारा व्हील है, अब जो डिस्टेंस ट्रेवल होगा तो ये व्हील ही घूम घूम कर आगे तक जाएगा ना, ये व्हील इस रास्ते से जाएगा, तो ये जो घूमेगा ये पूरा डिस्टेंस यहाँ पर आ जाएगा आगे घूमने के बाद। तो जो ये इसका सरकमफ्रेंस है, जो व्हील का जो सरकमफ्रेंस है, ये एक राउंड में इतना मूव कर रहा है जितना इसका पेरीमीटर है। तो सरकमफ्रेंस क्या होता है सर्कल का, two pi R, two pi होता है ट्वेंटी टू बाई सेवन, और आर है जो, आर क्या हो गया हमारा फोर्टी बाई हंड्रेड, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व करने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ जीरो से जीरो कैंसिल, टू, और यहाँ से आप कट कर सकते हो इसको अपनी तरफ से, जो भी जैसे ज़रूरी नहीं है कि बहुत बच्चे पूछते हैं कैसे कट करना है, तो बेटा आपको एग्जैक्टली जैसे मैंने कट किया वैसे करने की ज़रूरत नहीं होती, आप कुछ भी कट कर सकते हो। मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता देती हूँ, जैसे आपको ये कट करना है, ठीक है, इसमें हम देखते हैं कि ये कैसे है। तो यहाँ पे बाय चांस क्या हो, आप मान लो काट रहे हो टू से, ठीक है, टू और टेन आता है फाइव पे और एक बची जीरो फिफ्टी पे, ठीक है, और मैं काट रही हूँ इसको यहाँ फोर्टी से जीरो से जीरो कट गया, फिर फोर से टेन काटा, ये टू पे आता है, टू के टेबल में फाइव में। तो आंसर आप किसी भी तरीके से किसी को भी काटो, आंसर जो आपका लास्ट में वो सेम ही आएगा। तो ये दिक्कत वाली बात नहीं है कि भाई पता होना चाहिए कि ये इसी से काटना है, ऐसा कुछ नहीं होता कि मैम ने यहाँ से काटा है तो यहीं से एग्जैक्ट आएगा आंसर। आप अपनी तरफ से जैसे आपको कट करना आता है, मल्टीप्लाई करना आता है, वैसे आप निकाल सकते हो, ठीक है। अब देखो ये क्या हो गया आपका, यहाँ से आपकी सरकमफ्रेंस निकल गई व्हील की। अब जो स्पीड है वो कितनी की बने, 66 किलोमीटर पर आवर, मतलब एक घंटे में वो 66 किलोमीटर ट्रैवल करता है। तो यहाँ पे 66 ये किसमें, किलोमीटर्स में है। जैसे हमने इसको मीटर में चेंज किया था, इसको भी मीटर में, क्योंकि सारी यूनिट सेम होनी चाहिए। तो मैं क्या करूँगी, मीटर में चेंज करने के लिए मैंने फाइव बाई एटीन से क्या किया है, मैंने यहाँ डिवाइड किया। अब मैंने फाइव बाई एटीन से क्यों किया है, तो बेटा आपको ये जैसे आवर है या फिर जो हमारा डिस्टेंस है, हम क्या होता है कि जो डिस्टेंस है उसके लिए एक किलोमीटर में थाउजेंड मीटर होते हैं, और जो हमारा टाइम है कितनी सेकंड्स होती हैं, थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड होती हैं, ठीक है, क्योंकि सिक्सटी मल्टी देखो एक घंटे में सिक्सटी मिनट और सिक्सटी मिनट के अंदर सिक्सटी सेकेंड, तो नीचे क्या हो गया थर्टी सिक्स हंड्रेड, ऊपर हो गया थाउजेंड। तो जब आप इसको कट करते हो ना तो आपका आंसर आता है फाइव बाई एटीन। तो हम डायरेक्ट इसकी बजाय फाइव बाई एटीन यूज कर लेते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे क्या यूज किया हुआ है फाइव बाई एटीन। तो टाइम बचाने के लिए कि इतना सारा कट करना पड़ेगा, तो आप भी क्या कर सकते हो, direct five divided by eighteen से मल्टीप्लाई कर दो, जब किलोमीटर को क्या करना हो, मीटर में चेंज करना हो, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे मैंने क्या किया, इसको 66 को फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर दिया, तो मेरा आंसर आया fifty five by three metre per second. अब मेरे पास क्या है, अब मेरे पास स्पीड है और जो मेरा डिस्टेंस है, सरकमफ्रेंस है मेरे पास, ठीक है। तो नंबर ऑफ रेवोल्यूशंस मुझे निकालना था, है ना, क्या निकालने थे, नंबर ऑफ रेवोल्यूशंस कैसे निकालेंगे, इसका फॉर्मूला होता है जो डिस्टेंस ट्रैवल किया है व्हील ने वो 10 मिनट में टोटल जितना टाइम है आपने उसने टोटल डिस्टेंस जितना उसने ट्रैवल किया है वो divided by distance travel in one revolution, जितना वन रेवोल्यूशन में डिस्टेंस ट्रैवल किया। वन रेवोल्यूशन में कैसे पता लगेगा, जो ये सरकमफ्रेंस है, ये जो हमारा आया था कि एक चक्कर में जो उसकी सरकमफ्रेंस है, एक राउंड में उसने अपनी सरकमफ्रेंस जितना डिस्टेंस ट्रेवल किया है। तो ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा हमारा वन रेवोल्यूशन जो हमारा होता है टू पाई आर, ठीक है, टू पाई आर. और ऊपर क्या होता है हमारा डिस्टेंस ट्रेवल डिस्टेंस का फॉर्मूला होता है, आपने फिजिक्स में भी पढ़ा होगा, तो आपको मैंने चैप्टर भी कराया था मोशन चैप्टर में। तो डिस्टेंस है जो स्पीड इंटू टाइम होता है, ठीक है। तो स्पीड अब यहाँ पर देखो मेरी स्पीड क्या है, स्पीड तो मेरी ये है fifty five by three, fifty five नीचे आ गया हमारा थ्री, स्पीड होगी। अब टाइम देखो, टाइम कितना है, टेन मिनट्स है, तो मैंने लिखा टेन। टेन मिनट्स के बाद ये मिनट्स में है तो मैंने मुझे क्या करना है, इसको सेकंड में चेंज करना है, तो मैंने सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। उसके बाद नीचे है मेरा distance travelled by wheel in one revolution, one revolution में one seventy six by seventy, one seventy six और इसके नीचे सेवेंटी है, ऊपर जाके वो क्या हो जाता है, मल्टीप्लाई में हो जाता है, इसलिए सेवेंटी ऊपर चला गया, ठीक है। तो यहाँ से जो नंबर ऑफ रेवोल्यूशन है वो कितना आ गया मेरे फोर थ्री सेवन फाइव, मतलब जितने कितने चक्कर लगे डिस्टेंस ट्रैवल करने के लिए, four thousand three hundred seventy five revolution, ठीक है। ये हो गया आपका एग्जाम्पल नंबर टू। अब चलते हैं आज के क्वेश्चंस पे। आज का आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, आपको क्या दिया हुआ है, डायमीटर दिया हुआ है एक सेमी सर्कल प्रोटेक्टर का, जिसकी कितना है, जो कि फोर्टीन सेंटीमीटर सेमी सर्कल, ठीक है, मतलब सर्कल का हाफ। आपको इसका पेरीमीटर निकालना है। इसका पेरीमीटर कैसे निकालोगे, तो ये देखिए, this is your question number one, ठीक है। ये है आपका क्वेश्चन नंबर वन। इसमें आपको क्या करना है, आपको ये दिया हुआ है यहाँ पर, ये जो चीज़ है ये क्या है, सेमी सर्कल है। तो इस सेमी सर्कल में अगर आप देखोगे तो ये जो क्या है, ये टू आर है। टू आर क्यों है, क्योंकि ये डायमीटर है, डायमीटर क्या होता है, रेडियस का डबल, तो रेडियस का डबल लिख दिया टू आर. और जो ये होता है आपका, ये जो सरकमफ्रेंस है, देखो जो पूरा है, पूरा होता है टू पाई आर, पूरा टू पाई आर होता है, तो इसका आधा कर दो तो टू पाई आर का आधा कर दो, आधा कर दिया, दो से डिवाइड कर दिया इसको, टू से टू कैंसिल, क्या बचा पाई आर. तो जो ये हिस्सा है ये क्या हो गया आपका पाई आर. तो ये समझ में आ गया, ये क्या हो गया पाई आर और ये क्या हो गया टू आर, ठीक है। तो अब आपके पास जो डायमीटर है फोर्टीन सेंटीमीटर गिवन है, डायमीटर गिवन है, रेडियस कैसे निकालोगे, फोर्टीन का आधा सेवन, ठीक है। अब पेरीमीटर है, पेरीमीटर परिमाप क्या होता है, पाई आर जमा में two R, pi R plus में टू आर, क्योंकि यही सरकमफ्रेंस होगी ना, ये और ये, यही तो पेरीमीटर है, यही बाउंड्री है, तो इसको मैंने प्लस कर दिया। पाई क्या हो गया twenty two by seven, radius क्या है हमारी सेवन अभी हमने निकाली थी, टू आर रेडियस का डबल, सेवन का डबल, मतलब सेवन मल्टीप्लाई टू, इसको सॉल्व कर दो, सेवन से सेवन कट हो गया तो बचा twenty two, two multiply seven होता है फोर्टीन, तो ट्वेंटी टू प्लस फोर्टीन क्या होगा थर्टी सिक्स सेंटीमीटर। बस कितना इजी क्वेश्चन था, है ना। तो ये हो गया आपका फर्स्ट क्वेश्चन। अब हम चलते हैं अपने सेकंड क्वेश्चन पे। तो चलिए देखिए, आपकी सेकेंड क्वेश्चन में दिया हुआ है कि आपको नंबर ऑफ़ रेवोल्यूशंस निकालने हैं, जैसे हमने इसमें निकाला था नंबर ऑफ़ रेवोल्यूशंस निकालने हैं, जितना एक सर्कुलर व्हील जिसका एरिया कितना है 6.16 मीटर स्क्वायर उसको लगा है in rolling a distance of 572 metre. कितना डिस्टेंस ट्रैवल करने में 572 मीटर को रोल किया है, घूमा है, और जो व्हील है उसका सर्कुलर व्हील है उसका एरिया दिया हुआ है तो आपको कितने चक्कर उसको लगेंगे इतना डिस्टेंस ट्रैवल करने के लिए, नंबर ऑफ़ रेवोल्यूशंस आपको निकालने हैं। तो देखो this is your question number two. क्या करना है इसमें आपको, पहले आपको एरिया ऑफ़ सर्कल दिया हुआ क्या, पाई आर स्क्वायर कितना होता है, pi r square, pi r square आपको जो दिया हुआ एरिया कितना दिया हुआ है, six point one six metre square दिया हुआ है। तो यहाँ से देखो pi twenty two by seven जो रेडियस है आपको निकालनी पड़ेगी, ठीक है, क्योंकि रेडियस तो आपको गिवन ही नहीं है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, रेडियस निकालेंगे, सिक्स पॉइंट वन सिक्स है, रेडियस निकालेंगे, कैसे निकालोगे, सिक्स पॉइंट वन सिक्स है यहाँ पर, यहाँ पे ट्वेंटी टू बाई सेवन है। जब मैं इसको इक्वल टू के इधर लाऊँगी तो ये उल्टा हो जाएगा सेवन बाई ट्वेंटी टू, ठीक है। उसके बाद यहाँ कहोगे नीचे हंड्रेड कैसे आया, इसका पॉइंट हटाया हमने, ठीक है, ये जो पॉइंट है सिक्स पॉइंट वन पॉइंट हटाया, नीचे हंड्रेड लिख दिया। अब क्या हो गया, अब इसको कट कर दो, ट्वेंटी टू इलेवन की टेबल से काटेंगे, इलेवन की टेबल में ट्वेंटी टू आता है टू पे और सिक्स वन सिक्स आता है फिफ्टी सिक्स पे, ठीक है। अब क्या बचा, अब आपके पास टू और फिफ्टी सिक्स बचा है, टू से काट दो, ये आता है टू वन पे और फिफ्टी सिक्स आता है ट्वेंटी एट पे, तो twenty eight multiply seven one ninety six और नीचे क्या आया आपका हंड्रेड आ गया। अब इसका क्या करोगे, ये जो आपका स्क्वायर था इस तरफ लेकर जाओगे इसको तो अंडर रूट लग जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, वन नाइन्टी सिक्स है, वन नाइन्टी सिक्स किसका स्क्वायर होता है, फोर्टीन का, हंड्रेड किसका स्क्वायर होता है, टेन का, तो फोर्टीन बाई टेन मतलब वन पॉइंट फोर, नीचे एक जीरो है तो एक डिजिट से पहले पॉइंट लगा दो, यहाँ पॉइंट लगा दिया तो वन पॉइंट फोर मीटर जो है आपकी रेडियस आ गई। अब देखो, अब रेवोल्यूशन कैसे निकालोगे, अब आपको पता है एक रेवोल्यूशन क्या होता है, सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल, जो सरकमफ्रेंस होती है सर्कल की, जो कि क्या होगी टू पाई आर, है ना। तो एन रेवोल्यूशन कितना लगेगा, एन रेवोल्यूशन जो टोटल डिस्टेंस है और जो हमारी सरकमफ्रेंस है सर्कल की, वो जैसे हमने एग्जाम्पल में किया, तो यहाँ से देखिए कैसे होगा, कैसे निकालोगे आप, जो आपका ऊपर है 572 जो डिस्टेंस होता है ऊपर जो टोटल लगा 572, नीचे सरकमफ्रेंस टू पाई आर, ठीक है। तो यहाँ से एन 572 था, टू पाई पाई क्या हो गया ट्वेंटी टू बाई सेवन, और जो रेडियस है अभी अभी हमने निकाली वन पॉइंट फोर, है ना। तो यहाँ से कट कर दो, जो भी आपसे इसी तरीके से काटना जरूरी नहीं है, आप अपनी तरीके से भी काट सकते हो, ठीक है। जैसे मैंने इसको ट्वेंटी टू से काट दिया, ठीक है, ये पहले आ गया टू पे, इलेवन से काटा मैंने, ट्वेंटी टू आता है टू पे और फाइव सेवेंटी टू आता है फिफ्टी टू पे, ठीक है। फिर मैंने फिर से टू से काटा, टू से वन पे गया और जो फिफ्टी टू है वो ट्वेंटी सिक्स पे कटता है। फिर फिर से मैंने इस टू से काटा, टू से मैंने ट्वेंटी सिक्स को काटा तो थर्टीन बच गया। तो ऊपर क्या बचा? थर्टीन, ठीक है, ऊपर बचा थर्टीन और नीचे क्या बचा? यहाँ पे सेवन से वन पॉइंट फोर को काटेंगे तो ज़ीरो पॉइंट टू आएगा। कैसे आएगा? सेवन को पहले सीधा फोर्टीन से काट दो, ठीक है, सेवन टू जा फोर्टीन, तो सिर्फ टू बचा, टू बचा तो यहाँ पॉइंट है एक डिजिट से पहले, तो इसके पहले भी एक पॉइंट लगा दो ज़ीरो पॉइंट टू। अब ऊपर क्या बचा? ऊपर बचा थर्टीन, नीचे बचा ज़ीरो पॉइंट टू, है ना, ऊपर थर्टीन बचा, नीचे ज़ीरो पॉइंट टू। अब इसका पॉइंट काट के मैंने ऊपर ज़ीरो लगा दी, ठीक है, तो यहाँ पे क्या आ गया? वन थर्टी बाई टू, तो वन थर्टी को टू से डिवाइड करोगे तो आ जाएगा सिक्सटी फाइव। तो एन है जो क्या है आपका सिक्सटी फाइव, मतलब ये क्या है, इसके पीछे रेवोल्यूशंस लिख लेना, कितने चक्कर लगे आपके सिक्सटी फाइव, तो N is equals to sixty five revolutions. ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर टू, है ना, कितना इजी। अब देखो ये क्वेश्चन नंबर टू के बाद अब हम चलते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर थ्री पे। क्वेश्चन थ्री आज लास्ट आपका जो क्वेश्चन है उसमें आपको दिया हुआ है कि जो कॉस्ट है फेंसिंग अ सर्कुलर फील्ड, एक सर्कुलर फील्ड है, खेत है आपका, उसको फेंसिंग मतलब आपको चारों तरफ से तार वगैरह लगाते हो ना आप, है ना, तो वही होता है फेंसिंग। आप जो जिसमें कांटे वाले जो तार होते हैं थोड़े से निकले होते हैं, चुभते हैं, या फिर जो डंडियाँ वगैरह हैं, स्टिक्स हैं, वो लगा देते हैं ना, तो वो क्या होती है, फेंसिंग होती है। तो एक सर्कुलर फील्ड है, उसकी आपने फेंसिंग की, तो उसमें जो पैसे लगे हैं टोटल कितने लगे हैं, फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड एटी, और पर मीटर मतलब एक मीटर में चौबीस रुपये लगे हैं, तो total five two eight zero rupees लगे हैं। तो आपको field to be ploughed at the rate of zero point five zero per metre square, तो वो खेत आपको उसको जोतना है, आपको प्लफिंग करनी है, तो कितना आए आपके जो रुपीज़ हैं पर मीटर स्क्वायर जो लग रहे हैं उसको प्लफिंग करने के लिए, वो है ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी। तो आपको कॉस्ट निकालनी है प्लफिंग द फील्ड, कितनी आपकी पूरी कॉस्ट लग जाएगी प्लफिंग में, वो आपको निकालना है। तो देखो question number three, this is your question number three. क्या करना है इसमें बेटा आपको, देखो जो टोटल कॉस्ट है फेंसिंग सर्कुलर फील्ड कितनी है total, rupees five two eight zero. Cost of fencing per metre twenty four, ये दोनों आपको गिवन है कि टोटल पैसे इतने लगे फेंसिंग के, पर मीटर चौबीस रुपये लगे, ठीक है। तो देखो टोटल इतने लगे डिवाइडेड बाय पर मीटर कितने लगे, उससे आपकी क्या निकल जाएगी, लेंथ निकल जाएगी फील्ड की। लेंथ कैसे निकल जा निकल जाएगी, जितनी कॉस्ट है, जितने पैसे लगे पूरे फील्ड पर और जितने लगे पर मीटर पे, उनको डिवाइड कर दो। तो फाइव टू एट जीरो को ट्वेंटी फोर से डिवाइड करा तो मेरा आ गया टू ट्वेंटी मीटर। तो जो लेंथ है फील्ड की वो क्या आ गई, टू ट्वेंटी। अब ये लेंथ है फील्ड की, मतलब लेंथ तो क्या है, सर्कुलर है, इसका मतलब इस पूरे की क्या है लेंथ टू ट्वेंटी है। अब ये क्या होता है, ये तो सरकमफ्रेंस होती है सर्कल की, है ना। तो क्या हो जाएगा, जो सरकमफ्रेंस है सर्कुलर फील्ड की वो टू पाई आर होता है, जो किसके बराबर आएगा, जो हमारी लेंथ है, तो टू पाई आर किसके इक्वल आ गया, टू ट्वेंटी मीटर के, ठीक है। अब टू पाई क्या है? Twenty two by seven R क्या है आपका? हमें फाइंड आउट करना है, निकालना पड़ेगा। और जो आपका टू ट्वेंटी है, ये कितना क्या हो गया आपका? सरकमफ्रेंस हो गया। तो यहाँ से आप क्या करोगे? आर हमें निकालना है, इधर टू ट्वेंटी है, सेवन नीचे है, इधर ऊपर आ जाएगा, ट्वेंटी टू मल्टीप्लाई टू ऊपर है, इधर आके नीचे आ जाएगा। अब जो कट हो रहा है कट कर दो, ट्वेंटी टू से आपका ये कट गया टेन पे, ऊपर क्या बचा? सेवेंटी बाई टू है ना, ten multiply seven, seventy by two, seventy by two को काटोगे तो थर्टी फाइव मीटर। तो अब आपके पास रेडियस निकलाई, रेडियस निकलाई तो अब आपको एरिया पता होगा कि भाई फ़ील्ड का कितना एरिया है, तभी तो आप पैसे काउंट कर पाओगे कि कितने पैसे लगेंगे, है ना। तो एरिया निकालने के लिए क्या फॉर्मूला होता है, पाई आर स्क्वायर. तो हमने यहाँ से रेडियस निकाल चुकी हम, तो ट्वेंटी टू बाई सेवन और रेडियस क्या आपकी थर्टी फाइव का स्क्वायर कर दोगे तो आपका टोटल आंसर आ गया three eight five zero metre square. ये हो गया आपका एरिया ऑफ सर्कुलर फ़ील्ड, ठीक है। अब cost of ploughing ploughing one metre square of field, एक मीटर स्क्वायर ऑफ फ़ील्ड की जो कॉस्ट है जोतने के लिए, जो एक मीटर स्क्वायर में कितना, कितने रुपए लगे, जीरो पॉइंट फिफ्टी लगे। तो इतने एरिया को कितने लगेंगे, इसको मल्टीप्लाई कर दो जीरो पॉइंट फिफ्टी से, तो क्या आंसर आ गया वन नाइन टू फाइव, ठीक है। तो जो cost of ploughing the field वो क्या होगी, वन नाइन टू फाइव। तो ये हो गया आपका आंसर नंबर थ्री, है ना। थोड़ा सा आपको लग रहा हो कितना लेंथी है, पता नहीं क्या क्या निकाल दिया, पहले आर निकाल दिया, फिर कॉस्ट एरिया निकाल रहे हैं, कभी सरकमफ्रेंस निकाल रहे हैं। तो आपको सिर्फ जो क्वेश्चन में जो पूछा गया है वो ध्यान में रखना है, ठीक है। आपसे क्वेश्चन में पूछा गया रेट निकालना है पूरे फील्ड को प्लफ करने के लिए कितना लगेगा, तो आपके दिमाग में तभी आना चाहिए कि भाई पूरे फील्ड को कि उसका निकालना है रेट, तो पूरे फील्ड का एरिया पता होना चाहिए, तो एरिया पता होना चाहिए तो एरिया होता है पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो मुझे सिर्फ इतना करना है। फिर आप देखोगे पाई आर स्क्वायर जैसे ही आप रखोगे आपको पता लगेगा कि आर तो हमारे पास है ही नहीं, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, फिर मैंने भाग के क्या निकाला, आर निकाला, टू पाई आर वाला फॉर्मूला लगाया कि जिससे मेरे पास आर आ जाए। अब आपको पता है आर मैं कैसे लेकर आऊँ, आर आपको पता है मेरे जो लेंथ है फील्ड की टू ट्वेंटी को मैं इसके इक्वल रख दूंगा सरकमफ्रेंस को, तो मेरा आर निकल जाएगा, ठीक है। तो मैंने क्या किया, पहले मैंने लेंथ निकाली पूरी, उसकी सरकमफ्रेंस निकाली, सरकमफ्रेंस से रेडियस निकाली, रेडियस से एरिया निकाला और उसके बाद जो कॉस्ट है फील्ड की वो निकाली। तो ये हो गया question number three, last question. तो आज की वर्कशीट में ये थ्री क्वेश्चंस आपके गिवन थे। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे, लेकिन कोई भी डाउट है आपको पूरी वर्कशीट में किसी भी तरह से तो आप कमेंट्स में हमसे पूछ सकते हैं। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Thank you and have a great day.